हेलो बच्चों, let's read out the question. A student forgot to add the reaction mixture to the round bottom flask at 27 degree Celsius, but instead he or she placed the flask on the flame. After a lapse of time, he realized his mistake and using a pyrometer, he found the temperature of the flask was 477 degree Celsius. What fraction of air would have been expelled out? Okay, सबसे पहले क्वेश्चन का हम मतलब समझ लेते हैं कि एक स्टूडेंट था, उसने क्या किया, वो अपने एक फ्लास्क में, राउंड बॉटम फ्लास्क में उसने अपना रिएक्शन मिक्सचर डालना उसे चाहिए था, बट वो डालना वो भूल गया। ठीक है, किस टेम्परेचर पर था वो? 27 डिग्री सेल्सियस पर। तो मतलब यहां पर हमें इनिशियल टेम्परेचर जो है, इनिशियल टेम्परेचर T1, वो गिवन है हमें यहां पर कितना, वो गिवन है हमें 27 डिग्री सेल्सियस। तो चलिए सबसे पहले हम लिख लेते हैं, so we have given that the value of T1 initial temperature is 27 degree Celsius, but उसकी जगह उसने क्या किया, उसे एक फ्लेम पर रख दिया। ठीक है, कुछ टाइम बाद क्या हुआ, उसे अपनी मिस्टेक रियलाइज हुई और उसने क्या किया, एक pyrometer की हेल्प से उसका टेम्परेचर चेक किया और उसने ये पाया कि जो फाइनल टेम्परेचर है वो हो चुका है कितना, वो हो चुका है 477 डिग्री सेल्सियस का, राइट। अब यहां पर अगर हम देखें 477 डिग्री सेल्सियस का मतलब ये हुआ, केल्विन में अगर हम इसे कन्वर्ट करें तो 477 प्लस 273, सो ये आएगा हमारा 750 केल्विन, राइट। अब यहां पर क्या है, इनिशियल टेम्परेचर T1 27 degree Celsius है, मैं इसे भी केल्विन में कन्वर्ट कर लेता हूं तो ये आएगा हमारा 273 ऐड करने पर 300 केल्विन, राइट। अब क्या हुआ है यहां पर, हमें क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि what fraction of air would have been expelled out, कितनी फ्रैक्शन ऑफ एयर जो है वो बाहर निकल गई होगी। ओके, सो ये एक ओपन कंटेनर टाइप वाला एग्जाम्पल है, राइट, ये एक ओपन कंटेनर टाइप वाला एग्जाम्पल है। तो जरा अगर हम यहां पर देखें, ओपन कंटेनर वाले केस में अगर हम बात करते हैं, सो प्रेशर क्या होगा यहां पर कांस्टेंट, और वॉल्यूम ऑफ द कंटेनर वो भी क्या होगा यहां पर कांस्टेंट होगा। Pressure is constant, volume is constant. तो अगर हम यहां पर देखें, if pressure is constant, volume is constant, हम क्या जानते हैं, इक्वेशन होता है हमारा PV equals to nRT। If pressure is constant, volume is constant, R is constant. So basically this N into T is a constant. या फिर मैं यहां से लिख सकता हूं क्या, N1 T1 is equals to N2 T2, आराम से लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
N1 ये है हमारे इनिशियल नंबर ऑफ मोल्स, ठीक है, इसे हम एज इट इज रहने देते हैं, इंटू टी वन, टी वन कितना है हमारा 300 केल्विन है, is equals to N two, finally उस कंटेनर में कितने नंबर ऑफ मोल्स बचे हुए हैं, इंटू टी टू, और टी टू है हमारा यहां पर कितना 750 केल्विन, राइट। सो अगर हम यहां से कंपेयर करें N two is equals to कितना आएगा, सो ये आएगा 300 डिवाइडेड बाय 750 इंटू एन वन। जरा इसे 150 से अगर हम कट करके देखें तो ये 2 डिवाइडेड बाय 5 आएगा। ओके, सो यहां से हम ये लिख सकते हैं कि N two is equals to two by five of N one, मतलब two fifth of the initial moles क्या हुए हैं यहां पर बचे हुए हैं। बट हमें ये थोड़े ना बताना है, हमें क्या बताना है, हमें तो बताना है कि कितने फ्रैक्शन जो है वो बाहर निकल गए। सो सोचो अगर टू फिफ्थ बचे हुए हैं तो कितने बाहर निकल गए, क्या थ्री फिफ्थ बाहर निकल गए? बिल्कुल सही बात। So fraction of air expelled out, so the fraction of air expelled out, total का कितना फ्रैक्शन बाहर निकल गया होगा, the fraction of air expelled out is equals to three upon five, and three upon five is the correct answer. I hope you understand this. Thank you.